श्री सदगुरु महाराज की जय। परमाराध्य संत सदगुरु महर्षि मेंहीं परमहंस जी महाराज का प्रवचन। मनोविकारों से छूटो। बंदों गुरु पद कंज कृपा सिंधु नर रूप हरि, महामोह तम पुंज, जासु वचन रवि कर निकर। प्यारे लोगों, संसार में जब तक जीवन रहता है, मनुष्य चाहता है वह सुख शांति में रहे। हमको सुख हो, शांति भी हो, यह बड़ी अच्छी बात है कि सुख और शांति हो। मनुष्य यह भी जानता है कि कुछ काल तक यह इस शरीर के जीवन में जीवित रहना पड़ेगा, फिर अंत होगा, शरीर को जला दिया जाएगा, यह भी जानता है। जैसे कि अपने देश में साधारणतः ज्ञान चला आता है, उसमें बताया गया है कि शरीर छूटने के बाद शरीरस्थ जीवात्मा दूसरे किसी लोक में अपने कर्म के अनुसार जैसा लोक में उनको जाना चाहिए वैसा लोक में वह चला जाता है। इसलिए श्राद्ध क्रिया हम लोगों के अंदर में है। श्राद्ध क्रिया में यह जनाया जाता है गया है कि शरीर छोड़कर जीवात्मा का दूसरे लोक में वासा होता है। जहां वासा होता है वहां वह सुख से रहे, इसी वास्ते श्राद्ध में जो पिंडदान आदि है लोग करते हैं। चेतन आत्मा की अमरता का ज्ञान श्राद्ध क्रिया में अवश्य है, नहीं तो श्राद्ध क्रिया का जो प्रयोजन है वह उत्तम नहीं होता। श्राद्ध क्रिया में लोग जानते हैं कि शरीर मर गया, इसके अंदर जो जीवात्मा थी किसी लोक में चली गई। जीवन काल में जैसा आचरण, जैसा शुभ अशुभ कर्म जीवात्मा का हुआ है, उसके अनुकूल लोक मिलता है। इसके लिए यह श्राद्ध क्रिया है। जीवात्मा मरती नहीं, शरीर मरता है। इसी के विश्वास पर श्राद्ध क्रिया होती है। यह वेदांत का ज्ञान भी है कि जीवात्मा अमर है। संत लोग भी इस ज्ञान को मानते ही हैं। मानिए कि इस लोक में जब कि कोई धन, विद्या और संतान वगैरह के साथ में है तो वह सुख के साथ है। धन है, विद्या है, संतान है तो वह सुख में है, ऐसा लोग कहते हैं अवश्य।
परंतु शांति में है, यह तो प्रत्येक को पूछने पर मालूम होता है। पूछिए कि शांति में है तो शांति में है कहना बड़ा मुश्किल, क्योंकि धन में भी खतरा है। संतान के अंदर अनुकूल और नहीं अनुकूल भी संतान होती है। फिर संतान में से यदि कोई रोगी या ज्ञान विद्याविहीन, उदंड इत्यादि है तो उसमें भी उसको शांति नहीं मिलती है। सुख की सामग्री रहते हुए भी शांति नहीं है। ये सब ठीक मिलने पर भी शांति नहीं है। बाहरी सब बात ठीक है, लेकिन भीतर में क्रोध, काम, क्रोध, लोभ, मोह, ईर्ष्या, द्वेष उपजते हैं। ये सब विकार जो होते रहते हैं, इन विकारों के मारे लोग परेशान रहते हैं, शांति नहीं आती। इन विकारों में रहते हुए अशांति ही अशांति होती रहती है। जो विचारवान नहीं है, वह मनोविकार को ठीक से नहीं समझा, समझता है। लेकिन संस्कार वाला आदमी समझता है, विकार शांति को बिगाड़ देता है। यह इस लोक की बात है। परलोक की कथा पुराण ग्रंथ में पढ़ते हैं तो मालूम होता है कि देवताओं को भी मनोविकार नहीं छोड़ता। गोस्वामी तुलसीदास जी ने लिखा है, नारद भव विरंची सनकादि, जे मुनि नायक आत्मवादी। मोह न अंध किन्ह केही केही, को जग काम न चाओ न जेही। तृष्णा केही न किन्ह वो बोराहा, केही कर हृदय क्रोध नहीं दाहा। ज्ञानी तापस सूर कवि, कोविद गुण आगार, केही के लोभ विडंबना, किन्ह न एही संसार। श्रीमद बक्र न किन्ह केही, प्रभुता बधिर न काही, मृगलोचनी के नयन सर, को अस लाग न जाही। गुणकृत सन्य पात नहीं केही, को न मान मद तजो निबेही। जोबन ज्वर के ही नहीं बलकावा, ममता के ही कर जसन न सावा। मच्छर काहि कलंक न लावा, काहि न शोक समीर डोलावा। चिंता सापिन काहि न खाया, को जा जग जाहि न व्यापी माया। कीट मनोरथ दारु शरीरा, जेहि न लाग घुन को अस धीरा।
श्री सदगुरु महाराज की जय। शेष प्रवचन कल के प्रवचन पाठ में। यह प्रवचन 8-12-1970 ईस्वी को बिहार राज्य के पूर्णिया जिला अंतर्गत श्री Santmat Satsang मंदिर कटिहार में हुआ था। जय गुरु महाराज।